नमस्कार विद्यार्थियों, कल की कक्षा में अपन ने हिंदी के अध्याय एक की कविता हम पंछी उन्मुक्त गगन के को पढ़ा था, जिसमें हमने कविता का प्रसंग, सरलार्थ व भाव को अच्छी तरह से समझा था। आइए अब आगे इसी कविता के प्रश्नोत्तर को जानते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, हर तरह की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी पिंजरे में बंद क्यों नहीं रहना चाहता? अर्थात प्रश्न में पूछा गया है कि पिंजरे के अंदर हर तरह से सुख सुविधाएँ हैं, लेकिन फिर भी पक्षी है वो पिंजरे में बंद रहना पसंद क्यों नहीं करता? तो देखिए इसका उत्तर हो सकता है कि पक्षी के पास वो सारी सुख सुविधाएँ हैं जो उनके जीवन के लिए आवश्यक हैं, परंतु वह स्वतंत्र नहीं है जो उन्हें प्रिय है। अर्थात पक्षी के पास पिंजरे के अंदर जीवन जो ज़रूरी है, जीवन के लिए जो आवश्यक है, वो सारी सुख सुविधाएँ तो हैं, लेकिन उसके पास क्या नहीं है, स्वतंत्रता नहीं है जो उन्हें प्रिय है। वे इस खुले आकाश में आज़ादी पूर्वक उड़ना चाहते हैं। पक्षी क्या चाहता है? खुले आकाश में आज़ादी पूर्वक उड़ना चाहता है। इस प्रकार की उड़ान उसमें नई उमंग व प्रसन्नता भर देती है जो पिंजरे की सुख सुविधाएँ नहीं दे सकती। इसलिए हर तरह की सुख सुविधाएँ पाकर भी पक्षी है वो पिंजरे में बंद नहीं रहना चाहता। क्वेश्चन नंबर दो, पक्षी उन्मुक्त रहकर अपनी कौन कौन सी इच्छाएँ पूरी करना चाहते हैं? यहाँ उन्मुक्त का अर्थ आज़ादी से है, यानी कि इस प्रश्न में पूछा गया है कि पक्षी है वो आज़ाद रहकर अपनी कौन कौन सी इच्छाएँ हैं जिन्हें पूरी करना चाहते हैं। तो कविता के अनुसार इस प्रश्न का उत्तर होगा, पक्षी उन्मुक्त रहकर जंगल की कड़वी नींबूरी खाना चाहते हैं, प्रकृति के सुंदर रूप का आनंद लेना चाहते हैं, खुले नीले आकाश में उन्मुक्त उड़ान भरना चाहते हैं, वे नदियों का बहता शीतल जल पीना चाहते हैं, वे तो क्षितिज के अंत तक उड़कर जाना चाहते हैं। इसके लिए उनको अपने प्राणों तक की भी चिंता नहीं रहती। यहाँ क्षितिज का अर्थ है वह स्थान जहाँ से पृथ्वी और आकाश मिलता हुआ दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर तीन, भाव स्पष्ट कीजिए। इसमें कुछ पंक्तियाँ दी गई है जिनका भाव स्पष्ट करना है। या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तंती सांसों की डोरी। तो इसका उत्तर होगा, यहाँ क्षितिज का अर्थ जहाँ धरती आकाश मिलते हैं और पक्षी क्षितिज के अंत तक जाने की लालसा अर्थात इच्छा रखते हैं, फिर चाहे उन्हें किसी भी स्थिति का सामना करना पड़े। यानी कि पक्षी है जो अपनी इच्छा पूरी करने के लिए किसी भी परिस्थिति का सामना करने के लिए तैयार रहते हैं। वो चाहते हैं या तो आज वह क्षितिज का अंतिम छोर ही प्राप्त कर लें, अन्यथा अपने प्राणों को न्योछावर कर दें। अर्थात पक्षी अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए अपने प्राणों तक की परवाह भी नहीं करते। अगला क्वेश्चन भाषा की बात से लिया है। इसका प्रथम प्रश्न है, स्वर्ण श्रृंखला और लाल किरण सी में रेखांकित शब्द गुणवाचक विशेषण है। कविता से ढूंढकर इस प्रकार के तीन और उदाहरण लिखने हैं। यहाँ पर स्वर्ण और लाल को रेखांकित किया गया है। स्वर्ण का अर्थ सोना, श्रृंखला का अर्थ कड़ी या जंजीर से है, लाल अर्थात लाल रंग की किरण सी यानी किरण के समान से लिया गया। अब पूरी कविता में से गुणवाचक विशेषण शब्दों को ढूंढना है। सबसे पहले जानते हैं कि गुणवाचक विशेषण किसे कहते हैं। तो जिन शब्दों से संज्ञा के स्वभाव, दोष, गुण, स्वाद, स्पर्श, रंग, दशा, आकार तथा दिशा आदि का बोध होता हो उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। तो इस कविता में गुणवाचक विशेषण के तीन उदाहरण हैं। पुलकित पंख। पुलकित का अर्थ प्रेम, हर्ष आदि से गदगद, रोमांचित। पंख यानी पंख। कड़वा, कड़वा यानी कसेला या कटु। अपनी साधारण भाषा में हम इसको खारा भी बोल देते हैं। नींबोरी यानी एक प्रकार से नीम का फल, नीम का जो फल होता है उसे निबोरी कहते हैं। उन्मुक्त यानी आज़ाद, गगन यानी आसमान। भाषा की बात का अगला क्वेश्चन है, भूखे प्यासे में द्वंद्व समास है। इन दोनों शब्दों के बीच लगे चिन्ह को सामासिक चिन्ह कहते हैं। इस चिन्ह से और का संकेत मिलता है, जैसे भूखे प्यासे यानी भूखे और प्यासे। सबसे पहले अपने को समझना है कि द्वंद्व समास क्या है या द्वंद्व समास किसे कहते हैं। तो जिस समस्त पद के दोनों पद प्रधान हो तथा विग्रह करने पर और, अथवा या एवं लगता हो वह द्वंद्व समास कहलाता है। तो यहाँ पर भी भूखे प्यासे के बीच में सामासिक चिन्ह को हटाकर हम और का प्रयोग कर सकते हैं। इस प्रकार के दस अन्य उदाहरण खोजकर लिखने हैं।
उदाहरण के लिए जैसे सुख दुख, धूप छाँव, खाते पीते, रात दिन, हँसते गाते, पाप पुण्य, सुबह शाम, बुरा भला, सही गलत, ऊंच नीच, हाथ पाँव आदि। जैसे इसके अंदर सामासिक जो चिन्ह है उसको हटाते हुए हम सुख और दुख, धूप और छाँव, खाते और पीते, रात और दिन, हँसते और गाते, पाप और पुण्य, सुबह और शाम, भला और बुरा, सही और गलत, ऊंच और नीच भी कह सकते हैं। पाठ एक के अभी तक बताए गए सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अपनी कॉपी में करने हैं। इसके साथ साथ मैं आपको दो प्रश्न गृह कार्य में देती हूँ। प्रश्न है, यानी बहुत से लोग पक्षी पालते हैं, उसके लिए आपको अपने विचार देने हैं। तो उसमें क्या है, पक्षियों को पालना उचित है अथवा नहीं, अपने विचार दीजिए। क्या दूसरा है, क्या आपने या आपकी जानकारी में किसी ने कभी कोई पक्षी पाला है, उसकी देखरेख किस प्रकार की जाती होगी, लिखिए। ये दोनों प्रश्न आपको अपने विचार से लिखने हैं। धन्यवाद।